नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवंत, महाराश टेट बोर्ड, मैथेमाटिक्स, चप्टर नमबर फाइव, आपरेशन्स ओन, रैशनल नमबर्स, नेक्स्ट जो पॉइंट है, वो है, सिंप्लिफिकेशन आफ एन एक्स्प्रेशन, अब एक्स्प्रेशन का जो सिंप्लिफिकेशन है वो हमें एक रूल से करना है वो रूल है बाडमास रूल अब बाडमास रूल क्या है देखिए तो बाडमास रूल देखने के पहले है आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेर करें और बेल आइकान प्रेस करें जिससे की आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं अगर आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो बिल्कुल आप लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करने से यह होगा कि जब भी नया वीडियो अपलोड होगा तब आपको नोटि तो देखें रूल क्या है सिंप्लिप्रिकेशन के लिए बॉर्ड मॉस रूल तो सबसे पहले हमें है बी का मतलब होता है ब्रैकेट तो सबसे पहले हमें स्वाल करना है ब्रैकेट बी सबसे पहले स्वाल करना है फिर उसके बाद ओ का मतलब होता है आफ आफ मतलब मॉल्टिप्लिकेशन यह होता है जैसे कि ब्रैकेट होगा समझो ब्रैकेट में 2-3 है तो हमें पहले ब्रैकेट स्वाल करना है मैनिस 1 आफ हो सकता है 1 by 2 आफ 30 तो 1 by 2 आफ को मल्टिप्लाई करो और 30 तो 2 15 जा 30 अंसर 15 तो यह होगा है आफ D का मतलब होगा Division M का मतलब होगा Multiplication A है addition और S मतलब है Subtraction तो यह होगा बाड मा स्रूल अब सबसे पहले हमें Bracket के अंदर जो है वो solve करना है Bracket solve होने के बाद सभी brackets solve हो चुके हैं या bracket नहीं दिये गए है तो देखना है Off कहां पे है Off है तो solve करिए नहीं है तो फिर उसके बाद देखे Division कहां पे है तो Division और Multiplication में क्या है देखे Division और Multiplication में इन दोनों में Left hand side से जो भी पहले आएगा उसे solve करिए फिर जो next आता है उसे solve करिए तो serially left side से Multiplication और Division इन में जो पहले आएगा वो पहले जो बाद में आएगा बाद में इसे solve करिए फिर उसके बाद addition और subtraction को solve करना है sign के आनुसार same sign है तो addition different sign है तो numbers का subtraction और greater number का sign तो यहाँ पे sign के जो rule है addition subtraction के वो भी ध्यान में रखना जरूरी है और bottomless rule को भी रखना याद उतना ही जरूरी है B मतलब bracket होता है bracket कैसे होता है इन देखे यह होगा square bracket के उसे हम box bracket भी कहते है इसके अंदर या इसके बाहर एक curly bracket हो सकता है इसे हम कहते है curly bracket फिर यह होगा simple bracket और फिर उसके अंदर बार का भी bracket होता है line bracket उसे हम कहते है तो सबसे अंदर जो bracket होता है पहले उससे solve करना होता है फिर उसके बाहर उसके बाहर के bracket आप solve करते जाहिए तो अब हम एक example simple सा example लेंगे फिर उसके बाद हम प्रैक्टिस सेट के questions solve करेंगे question कहाँ देखे simplify 40 into 10 divided by 5 plus 170 तब यहाँ पे rule हमें लेना है board mass तो सबसे पहले है bracket bracket यहाँ पे नहीं है तो फिर आगे का alphabet देखे O off, off भी यहाँ पे नहीं है फिर आता है division और multiplication इन दोनों में से left side से जो पहले आएगा उसे पहले solve करिए तो देखे यहाँ पे multiply और division यहाँ पे plus 3 operations हैं उनमें सबसे पहले multiply तो multiplier division में जो पहले हैं उसे पहले solve करना है तो 40 into 10 यह हो जाएगा 400 divided by 5 plus 170 फिर division और multiplication में multiplication हो चुका अब left side से देखे division तो division पहले solve करिए 400 divided by 5 5 8 जा 40 5 0 जा 0 प्लस 170 अब addition रहेगी इनके addition करिए तो 0 प्लस 0 0 7 प्लस 8 15 बॉरो 1 250 आंसर आ जाएगा तो यह वह रूल क्या है कि division और multiplication देखे division डी हम ऐसा दिया है division पहले multiplication बाद में अब यहां पे left hand side से division और multiplication इन में से जो पहले आता है उसे हम अगर पहले solve करते हैं तो भी answer सही आएगा और अगर हम पहले division solve करते हैं फिर multiply तो भी answer वही आता है दिखे कैसे 40 into multiplication से पहले हमें division solve करना है तो 10 divided by 5 यह होगा 2 प्लस 170 अब इसके बाद multiply है और addition है तो multiplication पहले solve करना होता है addition से तो multiply पहले 40 into 2 80 प्लस 170 फिर addition करें 80 प्लस 170 250 answer वही आ जाएगा तो क्या है कि division और multiplication और addition subtraction में जो पहले आएगा उसे पहले solve करें division multiplication में सबसे पहले solve करना है सभी division multiplication solve करने के बाद प्लस या माइनस जो है फिर उबाद में solve करना है प्रक्टिस से 25 simplify the following expressions फिर्स्ट क्वेशन है देखे 50 into 5 divided by 2 प्लस 24 अब हम लिख लेते हैं board must rule bracket यहां पर नहीं है off नहीं है division या multiplication इन में से multiplication सबसे पहले है तो पहले multiply करिए 5 5 जा 25 5 0 जा 0 एक 0 लेकर 5 और 5 का multiplication करना है फिर divided by 2 प्लस 24 एक step में एक operation करिए इन में से जो आता है वो फिर सभी जो भी expressions हैं उनको next step में लिखिए अब यहां पर है division और addition इन में पहले हमें divisions all करना है तो 250 को 2C divide करना है तो 2 1 जा 2 2 जा 4 5-4 1 2 5 जा 10 125 प्लस 24 125 प्लस 24 एडिशन करिए 5 प्लस 49 2 प्लस 24 149 question number 2 in bracket 13 into 4 divided by 2 minus 26 तो bracket बार्ड मास रोल लिखना है पहले तो सब इन तो इन प्लस 24 फिप्टी टू अब ब्रेकेट जब भी सॉल हो चुका है या प्रेकेट के अंदर जो भी यह वह वो भी आपरेशन स्वाल हो चुके हैं तो ब्रैकेट यहां से चला जाएगा डिवाड़ बाय टू माइनस 26 अब रहे गए दो आपरेशन से एक डिविजन और माइनस तो इन दोनों में से सबसे पहले हमें डिविजन स्वाल करना है तो 52 को 2 से डिविए करेए 2 तो जा 4 5 माइनस 4 1 2 6 जा 12 तो 26 माइनस 26 अब सब्रैक्शन करेए एक यह ओपरेशन रह गाया तो आंसर होगा 0 question number 3 140 divided by in square bracket minus 11 into minus 3 minus in bracket minus 42 divided by 14 minus 1 तो देखें board must rule सबसे पहले bracket तो bracket square bracket के अंदर जो भी operations है इन्हें हमें पहले स्वाल करना है इस division के पहले तो 140 as it is लिखे और bracket के अंदर भी फिर board must rule करना है bracket के अंदर अगर जितने ज़्यादा operations हो उनमें फिर आप board must rule होगा अब bracket के अंदर off bracket के अंदर कोई bracket है क्या अभी यह जो brackets है उस separate numbers को है मतलब यह minus 3 सिंगल सिंगल numbers bracket के अंदर कोई operation नहीं है तो इन brackets को हम उतना importance अब नहीं देंगे bracket तो हो गया अब आप तो bracket के अंदर off नहीं है फिर division और multiplication इन में से जो सबसे पहले है वो पहले अब दिखिए कितने operations है यहाँ पे यह negative sign 11 का है negative 3 का है यह negative 42 का है तो operation जो होंगे उनके लिए sign जो है वो है एक multiplication का एक subtraction का एक division का और यहाँ पे एक minus तो कुल मिला के यहाँ पे 1,2,3 और 4 4 operations है अब इन में से बार्ड मास रूल यूज़ करके हमें जो पहले आएगा उसे पहले जो बाद में आएगा उसे बाद में स्वाल करना है तो multiplication पहले आ गया तो off तो नहीं है bracket भी दूसरा कोई नहीं है तो पहले हमें multiply स्वाल करना है तो minus into minus प्लस होता है 11 into 3,33 अब इन दोनों का भी bracket चला गया और इन दोनों का multiplication हो चुका फिर minus into minus अब दो sign plus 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 minus minus plus या plus sorry प्लस प्लस मैनेस मैनेस प्लस मैनेस और मैनेस प्लस अगर साथ आते हैं तो उनका हमें पहले multiply करना होता है minus into minus तो यह होगा plus 42 अब divided by 14 minus 1 अब 140 divided by bracket अभी solve नहीं हुआ है bracket के अंदर plus division और minus अभी भी तीन operations है तो इन में पहले addition left side से पहले है लेकिन addition के पहले हमें division solve करना होता है तो पहले हम division solve करेंगे क्योंकि यहाँ पे division BOD division और multiplication यह पहले आते हैं तो पहले divide करना है 14 threeza तो 33 as it is लिखिए plus plus divided by plus प्लस ही होगा 14 threeza 42 minus 1 अब रहेगे यहाँ पे दो operations एक plus और minus तो पहले addition करने है अब देखे addition और subtraction जब भी रहता है तो उन में सबसे पहले देखना है left hand side से solve करते जाना है दोनों का sign same है तो addition करिए different है तो subtraction करिए तो 140 divided by 33 plus 3 यह होगा 36 minus 1 minus 1 फिर 140 divided by 36 minus 1 यह होगा 35 140 को 35 से divide घम 35 twoza 70 होता है और 70 twoza 140 होता है तो 35 fourza 140 हुआ तो answer 4 अगर नहीं आ रहा है ऐसे तो 140 और 35 दोनों नंबर्स को 5 से डियाड होगा 5 7 जा 5 2 जा 10 5 8 जा 47 97 74 जा 28 तो answer आएगा 4 तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों जो chapter 5 था वो अभी समाप्त हो चुका है तो next video में हम indices यह 6th chapter जो है वो अब हम cover करेंगे आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो जरूर लाइक करें जिससे कि मुझे और थोड़ा प्रोचसान आ जाए और मैं और अच्छे अच्छे वीडियो जो है आपके लिए लाता रहूं ठीक है दन्यवाद दोस्तों तेंक यू